नेक्स्ट कॉलर गुर्प्रीट सेंग स्वागत है आपका हान जी बोली मैं पूछन चाहते हैं मेरी उम्मना 3 साल है मैं शादी को 3-3 साल हो गया है मुझे न ओवेरियन सिस्ट की प्राब्लम है जी चीक है अच्छा दिखिए जितने भी बच्चियां होती है और इससे कोई घबराने की बात नहीं शादी आपकी हो गई है कल को भगवान आपको ऑलाद भी देगा और हमारे अनुभाव में ये बात खुब अच्छी तरह आ चुकी है कि जब हम साहिब ऑलाद होते हैं जैनि जब हमारे बच्चा होता है उसके बाद ये सिस्ट कहां गई डॉक्टर खुद ही ढूनते रह जाते हैं तो अभी इसका उपरेशन मत कराना एक बच्चा होने दीजे बच्चा होने के बाद अक्सर ये गायब हो जाते हैं और मेरी बात पर आप अमल करेंगे मतलब बोती कितने सालों से उनका मतलब पेड़ भी सापनी होता है वो पेड़ बढ़ते ही जा रहा है एज क्या है एज उनका 48-49 आएगा अब बिटा ये समस्या हर घर की है और इसके लिए निसका भी एक बहुत अच्छा है जो लोग लिख लेते हैं उनको बड़ा काम आता है जो लिखते नहीं है उनको याद कुछ रहता नहीं पिर उल्टा पल्टा बनाके नुक्सान भी कर सकते हैं तो आप लिख रहे हैं तो मैं बोलना शुरू करूँ सौफ 200 ग्राम, मेथी का दाना 200 ग्राम, आमला रसाइन जैतून जैतून का रसाइन कहते हैं नमक जैतून भी कहते हैं आसान भाशा में और इंग्लिश में एस्टेक जैतून कहते हैं सफेद किसम का एक नमक जैसा दिखने वाला पदार्थ जिसे रसाइन जैतून या नमक जैतून कहते हैं ये जायके में नमकीन नहीं होता लेकिन नमक जैतुन इसे कहते हैं इसको डिर सो गिराम इसे मिलाकर पाउडर बनाएं और एक चमस सुबा खाली पेट एक रात को सोती समय जरूर खिलाया करें पानी के साथ आपकी मम्मी को फाइदा होना मुमकिन है अगली कॉलर हल्दवानी से हैं रजनी स्वागत है आपका हालो हान जी बोले हालो मैं नमश्पे मैं रजनी हो रहा बोल लिए हूँ कितना वेट है आपकी एज कितनी है 68 68 वेट है या आपकी एज है 68 मेरे वेट है मैं और एज एज मेरी 25 ओकी यहां लेकिए दवाओं से भी आदमी ठीक होता है लेकिन मैं अक्सर कहता हूँ बच्चियों से कि अपने दिन में एक गंटा भाग दोर का टाइम निका लिए कोई ऐसा गेम कहल सकते हैं जिसमें बहुत मेहनत हो भाग न दोर न हो तो यह सबसे अच्छा निसका है बाहर जाएं वाक करें और खूब तेज भागें पांच बार गरम पानी पी हैं यह बहुत सुरक्षी थे इसे आप दूबले पतले हो जाते हैं और सुडॉल हो जाते हैं और बाडी क्योंकि यह आपकी गरोध कर रही है तो उससे कोई नुक्सान भी नहीं होता वरना पिर दूबाएं भी हैं मैं एक नस्खा भी बता रहता हूँ वो बड़ा अच्छा है जैतून का नमक रसाइन जैतून नाम से एक चीज़ आती है इसको दो चुटकी पानी मिला कर सुबा शाम पीने से भी बज़न कम होता है कैपसूल एफ केर एफ और फैट कैपसूल एफ केर लेने से भी वज़न कम होना मुम्किन है लेकिन मेरा आप से निवेदन यह है कि भाग दोड़ के और थोड़ा खाना कम खाकर जैसे चार रोटी खाती हैं तो दो रोटी खाने लगे पांच बार गरम पानी पीज़े और भाग दोड़ के गेम के लिए तो आपको फाइदा मुम्किन है चंडिगर से नेक्स्ट कॉलर है विनोध जी स्वागत है आपका बताए इसको सीजो के निया है दस बारा साल से इसको अलोग सी दोईयों से चल रही है तो यह गाड़िया निकालती है रूप टान काम करती है कोई काम निकरती है इसका फिलकुल श्री डीला पड़ जाता है कोई अगर इलाज हो तो बढ़ीं जूपता है देखिए इम्मुनिटी स्टॉंग कर दीजिए उनकी जितना भी कर सकते हैं और इसके लिए या तो आप माजून आर केर लें माजून आर केर सुबा शाम एक एक चमच गरम पानी से और थोड़ा वाक करने को कहा करें बच्ची को दूसरा एक नसका है वो लिख लीजे लिखिए उननाब एक बेर होता है जो इरानी बेर को उननाब कहता है ये बिलकुल लाल होता है बड़ा खुब्सूरत भी होता है और बहुत जायका खुच जायका होता है 100 गरम उननाब और 100 गरम अलसी और 100 गरम लिसोडा ये आप लें और 30 गरम आपे किचन में पीपले कहलाती है एक एक जेल इंच की लंबी होती है पीपले है तीस गिराम इसे मिलाकर पॉडर बनाएं और एक चमश सुबा शाम गरम पानी से किलाया करें और ज्यादा तर कोशिश करें बच्ची के गरम पानी पिया करें खुब गरम जैसे चाय पीते हैं गरम गरम चुस्किया लेकर ऐसे गरम पानी खुब गरम पिया करें तो आपकी बच्ची को फाइदा मुम्किन है। क्या परिशानी पेड में। ताइफाइट ने अंदर से टाइफाइट आतों का ही एक रोग है। आतों में गंदगी या इंफेक्शन को ही टाइफाइट कहते हैं। जिससे बुखार आता है। जिससे सर्दी लगती है। और वो तो अगर ठीक हो गया तो ठीक है। नहीं तो टाइफाइट का इलाज कराने के बाद फिर जाच करानी चाहिए। ठीक हो गया के नहीं। और गौन मौरिंगा लें सफेद वाला। गौन मौरिंगा सफेद और अधा गिराम रोजाना एक नारियल पानी में मिलाकर कमस कम एक बार जाद जाद दो बार पिया करें। आपको फाइदा मुम्किन है। यूपी से अगली कॉलर है सुश्मा जी स्वागत है आपका। तो उसका के लिए कोई कुछ नहीं कर सकता है। अगर कुछ भी गुंजाईश है या कम काम कर रही है, क्रिटनाइन बढ़डा है और गंद की बढ़ड़ी किड्नी की, तो किड्नी भी दो होती है। अगर ज़रा भी गुंजाईश है तो हम कुछ ना कुछ मदद कर सकते आप उनकी रिपोर्ट हमार से शेयर कर लें, हमसे वाटसप ले लें हैर्प्लाइन नंबर से और उस पर शेयर करेंगे तो हम आपको बहतर मदद कर पाएंगे। आपकी उमर कितनी है मेरी साथ साल की है। आप हमारी बात सुनिए, अगर नहीं है तो लगवा लिजे, उसी बातरूम में एक सीट लग जाती है, जिसको वेस्टन टॉयलेट कहते हैं, वो कुरसी वाला होता है। आपके लिए जरूरी है, अगर आप चाहते हैं, पूरी तोर पर अच्छे हो जाएं, तो आप जैसे ल सुबा शाम लें, और वेस्टन टॉयलेट दवा से भी ज़्यादा जरूरी है आपके लिए, कैपसूल टी कह सुबा शाम लें, पानी से या बगएर चरबी के दूर से, आप यकिन लखें कि आप कुछ दिन देंगे तो आपको रोग मुक्त होना मुमकिन है। अश्विनी जी, स्वागत है आपका। आपको असर अच्छे से हो रहा है या फिर तकलीफ ज़्यादा हो रही है। अश्विनी जलते हैं तो आपको अश्विनी जलते हैं तो हाफते हैं आप, अब मैं समझा तेरे रुकसार पे तिलका मुतलब दौलते हुसन पे दरवान बिठा रखा है। देखिए उमर है आपकी और लगातार खाते रहें गरम पानी पांच बार पिया करें आप। बजार में मिलता है एक चीज बहुत सस्ती जिसे कहते हैं कलमी शोरा और ये ले लीजे 100 गराम और एक चुटकी पानी में मिला के एक बार या दो बार रोजाना पिया करें आपको और ज्यादा फाइदा मुम्किन है। पंजाब से अगले कॉलर हैं हर्मन कॉर स्वागत है आपका जल्दी से सवाल कर लिजे समय बहुत कम है। मुझे ना फैट इलीवर की प्राब्लम है मैं मुझे एसिडेटी और फैट इलीवर दोने है भूप बहुत कम लगती है और कुछ भी खाती है तो एसिड बन जाता है मैं। ठीक है ठीक है हाँ बैटे इस इसी कमोर में आपको ये रोख हो गया है और एक याद रखें कि एनिमल फैट बिल्कु छोड़ दें एनिमल फैट लोग समझते हैं कि मास में है मास में ही नहीं दूद में भी एनिमल फैट है घी में भी एनिमल फैट है और मक्षन में भी एनि खाव खाने से भी ये मामला ठीक हो सकता है अचा एक आता है जैतून का नमक इसे रसाइन जैतून कहते हैं आपको लिख लेना चाहिए जैतून का नमक या रसाइन जैतून या एस्टेक जैतून इसको आप सो ग्राम खरीद लें और दो चुटकी सुबा दो चुटकी शाम पा आपको ठीक होना मुमकिन है